काफी टाइम से कम्युनिटी में One Piece के 1300 प्लस चैप्टर तक की स्टोरी लीक होने के बाद चल रही थी। सो आज हम उन पूरे leaks को कवर करने वाले हैं। सो हे एवरीवन, स्वागत है आपका ब्रांड न्यू वीडियो में। तो इस वीडियो में हम One Piece के चैप्टर 1300 तक की जो स्टोरी है उसको कवर करने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले ही बता दूं, क्योंकि ये बस एक leaks है तो इसका मतलब ये नहीं कि ये रियल स्टोरी है। तो अब बिना टाइम को वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो अपनी स्टोरी की शुरुआत एगहेड के एंड फेज से होने वाली है, जहाँ पे अपना फ्रैंकी कुमा का डेविल फ्रूट को खाने वाला है। अभी ज्यादा अजीब लग रहा है कि फ्रैंकी अगर कुमा के डेविल फ्रूट को कैसे खा सकता है, तो इसका मोस्ट पॉसिबल आंसर जो है शायद हमें मैरी जॉयस में कुमा की डेथ देखने को मिल सकती है और उसके बाद जो कुमा का डेविल फ्रूट है वो री इमर्ज होगा और वो फ्रैंकी को मिलेगा। जिसके बाद हम देखेंगे कि बॉनी भी स्ट्रॉ हैट के साथ सेल कर रही है, maybe not as a member, पर जैसे विवी सेल कर रही थी उसी की तरह। और फिर हमें स्टोरी में आके पता चलता है कि फ्रैंकी, बॉनी और लूफी के डेविल फ्रूट की एबिलिटी को यूज करके पास्ट में जाया जा सकता है, क्योंकि कुमा का डेविल फ्रूट मेमोरीज को ले सकता है और बॉनी का डेविल फ्रूट एज को चेंज कर सकता है। और हमें पता है कि लूफी के डेविल फ्रूट को किसी भी डिजायर को पूरा करने वाले डेविल फ्रूट के रूप में दिखाया गया है। सो इन तीनों डेविल फ्रूट को कंबाइन करके पास्ट में ट्रेवल किया जा सकता है, जहाँ पे हम देखेंगे कि मे बी अकेला लूफी पास्ट में ट्रेवल करता है, जहाँ पे वो 900 साल पहले पास्ट में पहुंच जाता है, जिस टाइम पे जॉय बॉय हुआ करता था। वैसे तो पहले मैं भी यही सोचता था कि लूफी टाइम ट्रेवल करके पास्ट में जाएगा और मैं भी लूफी ही असल में जॉय बॉय है जो फ्यूचर से पास्ट में चला गया था। पर इस स्टोरी में हम देखते हैं कि लूफी रियल जॉय बॉय से मिलता है, जिसका नाम स्टोरी में ड्रायस बताया गया है, जो कि एंशिएंट किंगडम का एक प्रिंस हुआ करता था। अब यहाँ पे आप लोग प्रिंस की बात पे ज्यादा गौर करना, क्योंकि ड्रायस यानी कि जॉय बॉय एक प्रिंस था और मैं भी वो किंग का छोटा बेटा था, तो उसका एंशिएंट किंगडम का नेक्स्ट रूलर बनने का चांस थोड़ा कम था। पर वहाँ के किंग ने उसे ही नेक्स्ट रूलर बनने के लायक समझा, पर यह बात उसके बड़े भाई को पसंद नहीं आई, जो कि स्टोरी में ईमू है। तो ईमू ने अपने ही किंगडम को बेचने का सोचा और उसने बाकी 20 किंगडम के साथ मिलके एंशिएंट किंगडम को खत्म करने का प्लान बनाया। और वो बाकी 20 किंगडम्स इसलिए राजी हो गए थे क्योंकि ईमू ने उन्हें भड़का दिया था कि एंशिएंट किंगडम जो कि एक एडवांस सिविलाइजेशन वाला किंगडम था वो बाकी सारी जगह पे कब्जा करने की सोच रहा है। इस स्टोरी में हमें जो प्रेजेंट टाइम में चार गॉड्स हैं One Piece के, उनके बारे में पता चलता है, जो कि sun god Luffy, rain god dragon, earth god कोई ऐसा पर्सन जो फिगारो लैंड फैमिली से बिलोंग करता है। अब फिगारो लैंड क्या है इसके बारे में आपको स्टोरी में आगे बताऊंगा। और जो फॉरेस्ट गॉड है वो असल में एक लेडी है, ना कि ग्रीन बुल। तो इस स्टोरी का जो सबसे मेन leak मुझे लगता है वो है मैरी जॉयस का ट्रेजर, क्योंकि इस स्टोरी में बहुत इंपॉर्टेंट बात पॉइंट आउट की गई है तो उसे इग्नोर करना काफी ज्यादा मुश्किल है। तो जो मैरी जॉयस का नेशनल ट्रेजर है वो एक बड़ी सी स्ट्रॉ हैट नहीं है, बल्कि उस स्ट्रॉ हैट के पीछे रखी गई एक बैटरी है, और वो उस रूम में इसलिए रखी गई है ताकि वो बैटरी लीक ना हो जाए, क्योंकि हमने देखा था कि कैसे वो पूरा रूम फ्रोजन था। इसका मतलब ये है कि या तो ईमू ठंड में ही रहना चाहता है या फिर वहां पे कुछ ऐसी चीज रखी गई है जिसको वो प्रिजर्व करके रखना चाहता है। और हमें स्टोरी में ये भी पता चलता है कि उस रूम में असल में पास्ट टाइम के लोगों की बॉडी भी रखी गई है जो कि वॉर में मारे गए थे। अब मे बी वो बॉडीज ईमू के क्लोज रिलेशनशिप वाले लोगों की हो सकती है, मे बी ड्रायस की, हालांकि वो उसे हेट करता था पर आखिर में उसका भाई था। और जो गोरोसे हैं वो साबो को इसलिए हेट करते हैं क्योंकि उसने मैरी जॉयस में जाके अपने फायर अटैक यूज किए थे, जिसकी वजह से उस रूम का टेम्परेचर काफी अप हो सकता था और वो बैटरी लीक हो सकती थी।
और क्योंकि उस रूम को कोल्ड करने के लिए कोई आइस यूजर चाहिए होता, पर हमने देखा था कि कैसे आओकीजी ने मरीन छोड़ के चले गया था, तो उस रूम को वापस से कूल करने वाला वहाँ पे कोई नहीं होता। पर अगर ऐसा ही है तो मुझे लगता है कि जो गवर्नमेंट है वो आओकीजी को वापस कैप्चर करने की कोशिश जरूर करती, या फिर वो उसे मरीन छोड़ने नहीं देती। पर आखिर क्यों उन्होंने अकाइनु को फ्री टर्मिनल बना दिया? अगर वो लोग चाहते तो वो इस फैसले को बदल भी सकते थे। तो भाई लोग ये एक बड़ी मिस्ट्री है जो इस लीक में सॉल्व नहीं की गई है, जिसके बाद हम यहाँ पे उस बैटल को भी देखेंगे जिसके बारे में ओडा ने खुद बात की थी, dead person and dead person will fight. तो यहाँ पे उन पर्सन्स को ब्लैक बियर्ड और शैंक्स बताया गया है जो कि आपस में क्लैश करते हैं, और ये बैटल वानो में या वानो के पास होगी, क्योंकि ब्लैक बियर्ड को वानो से प्लूटॉन चाहिए, पर वहां के समुराइज ऐसा नहीं होने देंगे। और ये बैटल तीन फैक्शन में डिवाइड हो जाएगी, जहाँ पे पायरेट्स, समुराइज और मरीन्स होंगे। और हम देखेंगे कि मरीन्स भी दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी, जहाँ पे स्वॉर्ड फैक्शन जिसको गार्प ऑपरेट करता है वो मरीन्स को बिट्रे करने वाला है, और इस बैटल में अकाइनु मारा जाएगा। <laughs> भाई यार यहाँ तो इस बैटल में इन्होंने अकाइनु को ही मार दिया। और इस स्टोरी से पहले हमने लूफी वर्सेस अकाइनु भी नहीं देखने को मिला है शायद, और अगर ऐसा होता है तो ये काफी डिसअपॉइंटिंग होगा, क्योंकि लूफी अपने ब्रदर का बदला लिए बिना तो One Piece क्लेम नहीं करना चाहेगा। जिसके बाद हमें स्टोरी में वॉइड सेंचुरी के बारे में बताया गया है कि आखिर ये सौ साल का वॉइड क्या था। तो स्टोरी के अकॉर्डिंग जो यूरेनस है वो एक बहुत ज्यादा बड़ी शिप है। अब ज्यादा बड़ी से मेरा मतलब बहुत ज्यादा बड़ी यार, और ये शिप एंशिएंट किंगडम से जाके टकरा जाती है, जिसके बाद जो एंशिएंट किंगडम होता है जो कि असल में एक पूरा कॉन्टिनेंट होता है वो काफी सारे टुकड़ों में टूट जाता है, और इसकी वजह से बहुत तबाही होती है। सुनामी आती है, फ्लड्स आते हैं, बहुत जगह तूफान आते हैं, जिसकी वजह से आसमान में इतना डस्ट चले जाता है कि उसको हटाना बिल्कुल नामुमकिन हो जाता है। और ऐसे ही वॉइड सेंचुरी की शुरुआत होती है जो कि सौ साल का समय होता है, जहाँ पे कोई भी सूरज की रोशनी नहीं होती, जिसकी वजह से वहां का टेम्परेचर काफी लो चले जाता है। तो मे बी ये शिप अगर क्रैश हुई है तो इसका रीजन वो ट्वेंटी एलाइट किंगडम हो सकते हैं, क्योंकि उनका जो मेन पर्पस था वो एंशिएंट किंगडम को हरा के उनको टुकड़ों में डिवाइड करने का था। जिसके बाद हमें पता चलने वाला है कि जो शैंक्स है वो असल में एक सेलेस्टियल ड्रैगन है जो कि फिगारो लैंड फैमिली से बिलोंग करता है, और इसका स्टेटस डो फ्लेमिंगो से कहीं ज्यादा ऊपर है। तो शायद इसी वजह से शैंक्स को गोरोसे से मिलने दिया गया था। और शैंक्स का कोई रिलेटिव जो कि फिगारो लैंड फैमिली से बिलोंग करता है वो असल में अर्थ गॉड है, पर वो अर्थ गॉड करंट टाइम में ईमू से मिला हुआ है। जिसके बाद स्टोरी में हमें एनएल का रिटर्न भी देखने को मिलने वाला है, पर ये रिटर्न एनएल के लिए अच्छा नहीं होने वाला, जहां पे हम देखेंगे कि एनएल को असल में गवर्नमेंट ने पकड़ लिया है और उसे यूरेनस के लिए पावर प्लांट बना लिया गया है। तो मे बी जो बैटरी की बात की जा रही है वो असल में यूरेनस की बैटरी हो, जिसे एनएल की पावर की मदद से ईमू अपने कब्जे में करना चाहता हो। और हम देखेंगे कि एनरू कैसे भी करके लूफी की अलायंस ज्वाइन कर लेगा और हमें लूफी के अलायंस में बिग मॉम और काइडो भी देखने को मिलने वाले हैं। अब यार ये तो ऑब्वियस है कि दोनों में से किसी की भी डेथ नहीं हुई थी वानो के टाइम पे, क्योंकि हमने ज्यूस को भी नामी के साथ देखा है, जो कि बिग मम की सोल का ही एक हिस्सा है, और अगर बिग मम मरी होती तो जूस भी एग्जिस्ट नहीं कर सकता था। और यार अगर रही बात काइडो की, तो उसको स्ट्रॉन्गेस्ट क्रिएचर ऐसे ही नहीं कहते हैं। पर यहाँ पे हम देखने वाले हैं कि जितनी पावरफुल लूफी की अलायंस होने वाली है, उससे कहीं ज्यादा पावरफुल ईमू की अलायंस होगी, क्योंकि उसकी अलायंस में अर्थ गॉड और ब्लैक बेड भी होने वाले हैं और उसके साथ साथ यूरेनस भी है उसके पास। तो इस स्टोरी में हमें डेल फ्रूट के ओरिजिन के बारे में पता चलता है। तो सालों पहले दुनिया प्लेग, भूख, ठंड और प्यास से परेशान थी, तो बाहरी दुनिया के लोगों ने कुछ प्लांट्स के सीड उन लोगों को दिए और धीरे धीरे करके उन सीड से पेड़ पैदा होने लगे और लोग उनको प्रे करने लगे और लोगों की आशाओं को देख के कुछ मैजिकल फ्रूट्स पैदा हुए। और जो सबसे पहले चार फ्रूट हुए थे, जो चार फ्रूट थे उनको चार लोगों ने खाया था, जिसमें से वो earth god, forest god, rain god और सन गॉड बने थे। और धीरे धीरे करके गॉड्स ने लोगों की लाइफ को सुधारना शुरू कर दिया और फिर कई टाइप के एलिमेंटल फ्रूट्स पैदा होना शुरू हो गए, जिन्हें हम आज के टाइम में डेल फ्रूट्स के नाम से जानते हैं। पर जैसा कि हमें पता है, हर कहानी के दो पहलू होते हैं, यहाँ पे भी वैसा ही था। कुछ डेल फ्रूट्स अच्छे थे और कुछ बहुत बुरे, जिनमें से एक था यामी यामी नोमी, जिसे द किंग ऑफ डीमंस के नाम से भी हम जानते हैं। और वही हमेशा की तरह यामी यामी नोमी की पावर यानी कि इविल पावर्स अच्छाई पे भारी पड़ने लगी, पर किसी तरह से उन चार गॉड्स ने मिलके उस इविल को हरा दिया। जिसके बाद हम वापस से प्रेजेंट टाइम में चलते हैं, जहाँ पे एगेट के बाद हम एल्बाफ की तरफ चलते हैं, जहाँ पे हम हिस्ट्री के बारे में जान रहे होते हैं, क्योंकि वहाँ पे ओहारा की सारी बुक्स रखी गई हैं, जिनमें वॉइड सेंचुरी और एंशिएंट किंगडम के बारे में काफी सारी इन्फॉर्मेशन है। और वहीं पे लूफी को ट्रू अवेकनिंग के बारे में पता चलता है कि कैसे कुछ डेल फ्रूट्स को कंबाइन कर सकते हैं, और फ्रैंकी, बॉनी और लूफी के डेल फ्रूट को कंबाइन करके लूफी 900 साल पहले पहुंच जाता है, जहां पे वो ड्रायस से मिलता है, जहां पे हमें स्ट्रॉ हैट की कहानी के बारे में पता चलने वाला है कि आखिर ये स्ट्रॉ हैट किस चीज को रिप्रेजेंट कर रही है। जिसके बाद हम स्ट्रॉ हैट की कहानी सुनते हैं, जहां पे हम सुनते हैं कि एक जो शिप है, जैसे वो समुद्र में चलता है और दूर जाते रहता है और धीरे धीरे करके वो हमारी आंखों से गायब हो जाता है और हमारे सामने बस बचता है सूरज। पर आखिर जो सूरज है वो कभी ना कभी डूबता है, पर उसका राइज भी कभी ना कभी होता ही है, ये तो सच है। और जो स्ट्रॉ हैट है वो डॉन टाइम को सिंबलाइज करती है कि कैसे आधा सूरज आसमान में है और आधा जमीन में डूबा हुआ है, जो कि बिल्कुल एक स्ट्रॉ हैट को रिप्रेजेंट कर रहा है। जिसके बाद हम देखते हैं कि जो लूफी है वो ड्राई से बात कर रहा होता है और अपनी स्ट्रॉ हैट पहन लेता है, पर जैसे ही वो अपनी स्ट्रॉ हैट पहनता है तो लूफी का फेस कवर हो जाता है एक हेलमेट से। और तभी वहां पे ईमू आ जाता है और वो लूफी को देखता है। ईमू का वहां आने के पीछे ये रीजन होता है कि मे बी उसके पास कोई पावर्स हैं जो हर्ट को सेंस कर सकती है। तो जैसे ही लूफी पास्ट में जाता है तो ईमू को दो जॉय बॉय के हर्ट फील होते हैं और ईमू ये देखने के लिए जाता है, पर वो लूफी को देखता है पर लूफी का फेस कवर हो रखा होता है। जिसके बाद से करंट टाइम में हम देखते हैं कि जो ईमू है वो सोच रहा होता है कि जो उस टाइम पे देखा था उसने वो असल में शैंक्स होता है, ना कि लूफी। और हमें स्टोरी में ये भी पता चलने वाला है कि जैसे करंट टाइम में ईमू क्लींसिंग परफॉर्म करता है, वैसे ही उसने पास्ट टाइम में भी किया था और कई लोग मारे गए थे।
और ईमू के टाइम तक डेविल फ्रूट इमर्ज हो चुके थे, जिनमें से एक डेविल फ्रूट था ओप ओप नोमी, जिसको यूज करके ईमू ने अपने ऊपर परपेचुअल यूथ सर्जरी करवाई, जिससे वो इमॉर्टल बन गया था और आज भी वो इमॉर्टल ही है। इसके बारे में मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखी जिसको मैंने गॉड वैली में कवर कर रखा कि आखिर ईमू इमॉर्टल कैसे है और उसने डेविल फ्रूट कैसे लिया और रॉक्स का क्या ड्रीम था। अगर आप लोगों को वो Theory वीडियो देखनी है तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिसके बाद हम एक बच्चे की स्टोरी की तरफ लेके चलते हैं। वेस्ट ब्लू में पचपन साल पहले एक अनाथ बच्चा हुआ करता था जो कि वॉर के इलाके में रहता था। जब उस बच्चे की माँ जिंदा थी तो उसे बहुत प्यार करती थी, पर वहां के हालात इतने खराब थे कि खाने के लिए लोगों को चीजें नहीं मिल पाती थी। और ये सब देख के उस लड़के का धीरे धीरे भगवान से भरोसा उठ गया था, पर वो अभी भी जस्टिस पे बिलीव करता था। पर एक दिन जिन लोगों को उसने खाना दिया था उन्हीं लोगों ने उसकी माँ को मार डाला, जिसके बाद से उस लड़के का अच्छाई के ऊपर से भरोसा उठ गया था और उसने अपने आप से प्रॉमिस किया कि वो एब्सोल्यूट जस्टिस होल्ड करेगा, जहां पे वो किसी छोटे से छोटे इविल को भी नहीं पनपने देगा, चाहे उसके लिए उसे कुछ भी करना पड़ जाए। और करंट टाइम में हम उस बच्चे को फ्लीट एडमिरल साकाजुकी के नाम से जानते हैं। तो शायद हमें ये बैक स्टोरी अकाइनु के मरने के टाइम पे दिखाई जाएगी। ये मैं नहीं कह रहा, ये लीक कह रही है भाई। तो भाई इस लीक में हम वेगापंक की स्टोरी में देखने वाले हैं कि कैसे उसने रिवोल्यूशनरी आर्मी ज्वाइन कर ली है और कैसे वो एक डेंडन मोशी बनाने वाला है जो कि उसके ब्रेन से कनेक्टेड होगा और वो डायरेक्ट अपने ब्रेन से बाकी सारे डेंडन मोशी के साथ कनेक्ट कर सकता है और वो ऐसा यूज करके पूरे वर्ल्ड के ऊपर एक अनाउंसमेंट करना चाहता है। तो भाई ये अनाउंसमेंट क्या है ये तो हमें इस लीक में नहीं पता चलती है। पर क्या आपने कभी एनएल की कवर स्टोरी देखी है जिसमें वो मून पे चले जाता है और वहां पे कुछ लोगों से भी मिलता है? हालांकि उसे वहां पे पहले रोबोट्स मिलते हैं जिसे हम ऑटोमेटा या ऑटोमाटा के नाम से जानते हैं, पर मून पे वहां पे लोग भी रहते थे। तो इस स्टोरी में हमें ये बताया गया है कि जो मिंक्स है वो असल में मून में रहा करते थे और वो मून से अर्थ में आए हैं और अर्थ में आते टाइम वो अपने साथ बेबी जुनिशा को लेके आए थे। और जो यूरेनस है वो भी मून से ही आया है, जो कि एक शिप है जो मून से अर्थ में या अर्थ से मून में ट्रेवल कर सकता है। And before the ending of One Piece एक बहुत ज्यादा सैड सीन आएगा जहां पे हम लूफी और लॉ को देखेंगे और हम वेगापंक को भी देखेंगे, जो history of log pose, formation of Grand Line, reverse mountain, calm belt और पूरे One Piece के सोलर सिस्टम के बारे में हमें समझाएगा और Information देगा। और आज की जो स्टोरी है वो यहीं पे एंड हो जाती है। तो कैसी लगी आपको ये स्टोरी? वैसे तो मैं होप करता हूँ कि ये स्टोरी सच ना हो, हालांकि ये स्टोरी बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, पर मैं One Piece की स्टोरी को खुद अपनी आंखों से पढ़ना चाहूंगा और एंड देखना चाहूंगा उसका। तो होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, क्योंकि मैं One Piece चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन, न्यू Theory और स्पॉयलर्स की वीडियो डालते रहता हूँ। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।